नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार छत्तीसगढ़ की एक खबर लेकर आपके बीच यहाँ पर हूँ, जो है तो राज्य की खबर, लेकिन पूरे देश में जो सुर्खी बनते रही है, टेलीविज़न चैनलों पर, देश भर के अखबारों में बड़ी-बड़ी खबरें इनकी आती रही हैं। ईडी, जो कि केंद्र सरकार की जांच एजेंसी है, जो छत्तीसगढ़ में पिछली भूपेश सरकार के बहुत से फैसलों के खिलाफ, बहुत से काम के खिलाफ और उस कार्यकाल के बहुत से दूसरे धंधों के खिलाफ ईडी के कोर्ट में मुकदमा चला रही है। उस ईडी ने अभी 26 जनवरी को यह खबर सामने आई। हालांकि इसके कुछ दिन पहले उसने एसीबी-ईओडब्ल्यू, जो कि आर्थिक अपराध और भ्रष्टाचार निवारण के लिए राज्य सरकार की दो एजेंसियां हैं, उनका मिला-जुला एक दफ्तर है एसीबी-ईओडब्ल्यू, वहां जाकर ईडी ने एक शिकायत दर्ज कराई है, जिस पे इसको एक थाने का दर्जा भी प्राप्त है एसीबी-ईओडब्ल्यू को। तो वहां पर रिपोर्ट दर्ज हुई है, एफआईआर हुई है दो मामलों में। एक कोल लेवी घोटाला, जो कि कोयले की खुदाई के लिए, कोयले के ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो एक उगाही की जाती थी, जैसा ईडी का कहना है अदालत में, जिसमें बहुत सारे लोग जेल में पड़े हुए हैं। 500 करोड़ से अधिक का ये घोटाला ईडी ने बताया है। उसको लेकर ईडी ने एक एफआईआर दर्ज की है। दूसरी एफआईआर दर्ज की है शराब घोटाले को लेकर, जो ईडी का कहना है कि छत्तीसगढ़ में भूपेश सरकार के वक्त 3000 करोड़ रुपए का शराब घोटाला हुआ था। अब ये 3000 करोड़ का एक, 500 करोड़ का दूसरा, और भी कुछ एक मामले सामने आने की खबरें हैं, आशंका है या संभावना है, ये इस पे निर्भर करता है कि आप किस नज़रिए से इन चीज़ों को देखते हैं। ये कांग्रेस के नज़रिए से देखेंगे तो आपको आशंका लगेगी और मामले सामने आने की, भाजपा के नज़रिए से देखेंगे आपको आपको संभावना दिखेगी। हमारा नज़रिया तटस्थ है, हमारा कोई नज़रिया इस बारे में नहीं है। हम केवल इस बात के पक्ष में हैं कि अगर भ्रष्टाचार और जुर्म हुआ है तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। किसी भी सरकार के वक्त किसी ने भी किया हो, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए।
तो मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि ये दो जो एफआईआर हुई हैं, जो 26 जनवरी छुट्टी का दिन था, उस दिन सुबह सुबह अचानक ये सामने आई हैं दोनों, इनमें सैकड़ों लोगों के नाम हैं। जो कोयले की एफआईआर है उसमें प्रदेश के बड़े बड़े अफसरों के नाम हैं, जो शराब की एफआईआर है उसमें बड़े बड़े अफसरों के नाम हैं, एक retired chief secretary Vivek Dhand का भी नाम है उसमें, जिनके यहाँ इनकम टैक्स का छापा पड़ा था, शायद दो साल या उससे और ज़्यादा वक्त हो गया है, उनका भी नाम है इसमें एफआईआर में। जो दूसरे जिन लोगों को आरोपी बनाया गया है उनके साथ साथ Vivek Dhand retired chief secretary chief secretary रहने के बाद वो रेरा के चेयरमैन रहे, जो कि एक संवैधानिक पद है। वो पद शायद अगर मुझको ठीक से याद है तो वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज के पद के बराबर है। ऐसे जगह ऐसे जगह पर बैठे हुए विवेक ढांड का नाम भी इसमें है। मुख्यमंत्री bhupesh baghel जो पिछले मुख्यमंत्री थे, उनके एक सबसे करीबी अनिल टुटेजा जो आईएएस होकर रिटायर हुए, उनका भी नाम इसमें है। बहुत सारे नाम हैं। कांग्रेस पार्टी के कोषाध्यक्ष रामगोपाल अग्रवाल, ये कहा जाता है कि वो पिछले कई महीनों से फरार हैं। मैं नहीं जानता फरार हैं कि नहीं। कुछ लोग कहते हैं कि ईडी ने जाके उनके घर पे नोटिस लगाया हुआ है उनकी तलाश के लिए। कई लोगों का ये भी कहना था कि उनके किसी पारिवारिक मौके पर ईडी वहाँ पर जाकर इंतज़ार कर रही थी रामगोपाल अग्रवाल को गिरफ्तार करने का। एक बड़ा मामला है ये। भूपेश सरकार के ये दो मामले बड़े मामले हैं जिसमें कई लोग गिरफ्तार हैं। छत्तीसगढ़ के इतिहास में पहला मौका है जिसमें कोयला घोटाला या कोयला उगाही, कोयला लेवी, रंगदारी टैक्स कोयले का और शराब घोटाला, इनमें आईएएस अफसर गिरफ्तार हैं, मंत्रियों के नाम इसमें आरोपी बनाया गया है, उनको विधायकों को आरोपी बनाया गया है, रिटायर्ड चीफ सेक्रेटरी, कई आईएएस अफसर, भारतीय अखिल भारतीय सेवा के एक और अफसर, ऐसे कई लोगों के, कई बड़े-बड़े कारोबारियों के भी इसमें नाम हैं, कई विधायकों के नाम हैं कांग्रेस पार्टी के जुड़े हुए जो भूतपूर्व थे, वर्तमान हैं, उनके नाम हैं। इनमें से कुछ लोग जमानत लेने के लिए हाई कोर्ट गए हुए हैं। बड़ा मामला है ये। मैंने एसीबी ईओडब्ल्यू को यहाँ बनते हुए देखा है कुछ दशक पहले, और तब से लेकर अब तक ये पहला मौका है जो एक एक एफआईआर में 150 लोगों के नाम है। एक में तो शायद 100 से ज़्यादा के नाम है, दूसरे का मैं देख नहीं पाया हूँ कितने के नाम हैं। बहुत सारे नाम हैं। कई आईएएस अफसर जो हैं वो जेल में पड़े हुए हैं इसको लेकर, कांग्रेस के कुछ नेता जेल में पड़े हुए हैं इसको लेकर।
अभी अगर हम कोयला घोटाला और शराब घोटाला की ये एफआईआर दोनों देखें, लंबी लंबी है, तेरह पेज की है शायद, उन्नीस पेज की दूसरी है। इनको पढ़ने की मैंने कोशिश की अधिक से अधिक। इनको देखने से ये समझ में आता है कि इसमें प्रदेश के तो बहुत सारे ताकतवर लोगों के नाम है ही, इसमें कई आईएएस और आईपीएस लोगों के नाम हैं। अब एसीबी और ईओडब्ल्यू में जांच करते कौन है? कोई उसमें आईएएस अफसर जांच नहीं करते हैं, आईपीएस अफसर जांच नहीं करते हैं, इंस्पेक्टर या उनके नीचे के स्तर के लोग जांच करते हैं। क्या वो सचमुच ही अपने राज्य के इतने सारे आईएएस अफसरों की जांच कर सकेंगे जो रिटायर हो गए हैं, जेल में हैं, जहां भी हैं, हैं तो आईएएस, क्या उनकी जांच कर सकेंगे? क्या किसी एसीबी ईओडब्ल्यू के सब इंस्पेक्टर की इतनी हिम्मत होगी कि एक रिटायर्ड चीफ सेक्रेटरी के घर जाके उनका बयान ले सके? थोड़ा मुश्किल लगता है मामला ये। और मैं नाम देखता हूँ तो मुख्यमंत्री की डिप्टी सेक्रेटरी रही हुई, bhupesh baghel की डिप्टी सेक्रेटरी रही हुई सौम्या चौरसिया का नाम इसमें है, एक आईएएस समीर बिश्नोई का नाम है, दूसरी आईएएस महिला रानू साहू का नाम है। बहुत सारे इसमें खनिज विभाग करीब करीब पूरा का पूरा उसका नाम है। शायद बहुत सारे लोग जेल में भी हैं। खनिज अधिकारी कोयला वाले जिलों के बहुत सारे जेल में हैं। आबकारी अधिकारी मुझको अभी मालूम नहीं है कि इनको जेल हुई है कि नहीं, लेकिन इनमें से एक जो आबकारी आयुक्त थे, जो एक ऐसे अरुणपति त्रिपाठी, ये ऑल इंडिया टेलीकॉम सर्विस के अफसर थे शायद, जिनका कार्यकाल यहाँ पूरा हो चुका था डेपुटेशन, उसके बाद ये बरसों से बने हुए हैं। ये ये भी शायद जेल में है। मुख्यमंत्री bhupesh baghel के कई करीबी लोग इसमें जेल में हैं, उनके दोस्त जेल में हैं इसमें, उनके कारोबारी कुछ परिचित हैं वो लोग जेल में हैं। अब सवाल ये उठता है कि ये एसीबी ईओडब्ल्यू का सेटअप छोटा सा है, क्या वो सचमुच ही इतने बड़े बड़े मामलों की जांच कर सकेगा? सोचने की बात है ये। क्या सचमुच ही इतने ताकतवर लोगों की जांच कर सकेगा? हजारों करोड़ रुपए का, हजारों करोड़, ये चार हजार करोड़ है या छह हजार करोड़ का है शराब घोटाला, क्या इतने बड़े मामलों की जांच यहाँ राज्य के लोग, राज्य के ही लोगों के खिलाफ, अपने ही बड़े बड़े अफसरों के खिलाफ? मैं ये दो एफआईआर देख रहा था, इनमें राज्य के कई आईपीएस अफसरों के नाम लिखे गए कि इनकी भूमिका की भी जांच होनी चाहिए। और मुझको याद है कि इनकम टैक्स ने साल डेढ़ साल पहले जब bhupesh baghel की सरकार थी तब राज्य के मुख्य सचिव को एक चिट्ठी लिखकर भेजी थी। उसमें कहा था कि हमने इन अफसरों के यहाँ छापे मारे हैं, जिनमें विवेक ढांड, टुटेजा, सौम्या ऐसे कई लोगों के नाम थे, कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए।
ये कहा था इनकम टैक्स ने, राज्य सरकार ने कोई कार्रवाई की हो ऐसा तो मेरी जानकारी में नहीं है। आपको पता होगा तो मुझको बतलाइएगा, मेरी जानकारी में इजाफा होगा। एक चीज़ जो मैं कानून के कई जानकार लोगों से बात कर रहा हूँ, पुलिस के कई जानकार लोगों से बात कर रहा हूँ, उनसे एक चीज़ समझ में आ रही है कि शराब घोटाला और कोयला घोटाला ये इतना बड़ा मामला है, राज्य के इतने ताकतवर लोग, डिस्टिलरीज के मालिक, शराब बनाने वाले जो कारखाने हैं उनके मालिक, वो भी इसमें नामजद हैं। इतना बड़ा मामला है, ये दोनों मामले इतने बड़े हैं कि इनकी जांच राज्य में करवाना शायद मुमकिन नहीं होगा, आसान नहीं होगा, असरदार जांच नहीं हो पाएगी, ईमानदार जांच नहीं हो पाएगी। और चूंकि bhupesh baghel की सरकार अब नहीं है, कांग्रेस की सरकार ने केंद्र सरकार से वो इजाज़त वापस ले ली थी कि यहाँ का कोई मामला जो है सीबीआई खुद होकर आकर भी जांच कर सकती है। भारत के संघीय ढांचे में ये परंपरा चली आ रही थी। देश के हर राज्य ने केंद्र सरकार को, बिना पार्टियों के बात कर रहा हूं मैं, राज्य सरकारों ने केंद्र को ये लिख कर दिया था कि सीबीआई को जिस मामले की जांच करना हो हमारे राज्य में आकर वो जांच कर सकती है। bhupesh baghel सहित कुछ गैर भाजपाई सरकारों ने ये इजाज़त वापस ले ली थी, लेकिन अब तो राज्य में भाजपा की सरकार है, दिल्ली में भी भाजपा की अगुवाई वाली एनडीए सरकार है। ऐसे में ये आसान है कि राज्य सरकार इस मामले को सीबीआई को दे दे। मैंने जिन लोगों से बात की है आज, उनमें से कुछ का कहना है कि ये दोनों मामले, दोनों एफआईआर कुल मिलाकर सीबीआई को जाएंगे। राज्य सरकार भी बेहतर समझेगी कि अपने हाथ में इतना बड़ा बवाल रखने के बजाय इसको सीबीआई को दे दिया जाए। राज्य के बाहर की एजेंसी है, वो देश भर में इतनी बड़ी बड़ी जांच करती है कि उसके लिए इस राज्य के दो चार आईएएस आईपीएस अफसर कोई मायने नहीं रखेंगे, और सीबीआई के लिए ये बहुत बड़ी जांच भी नहीं है। ऐसी चर्चा है कि ये मामला सीबीआई को दिया जा सकता है, उसके लायक है, फिट केस है। अगर ये सीबीआई को दिया जाता है मामला, तो ये जिन सैकड़ों लोगों के नाम इससे जुड़े हुए हैं, सौ डेढ़ सौ दो सौ लोगों के नाम तो दोनों एफआईआर में दर्ज हैं, लेकिन इससे परे भी और नाम भी इसमें आ सकते हैं जांच में आगे। हो सकता है कि ये सीबीआई का सबसे बड़ा एक मामला हो। छत्तीसगढ़ में दो अलग-अलग मामले हैं लेकिन जुड़े हुए एक साथ हैं। ईडी के पास इसके सबूत हैं, ईडी के पास इससे जुड़ी हुई गवाहियां हैं। सीबीआई को शायद यहां आके इसकी जांच करने में एकदम जमीन से शुरुआत नहीं करनी पड़ेगी। एक इमारत का ढांचा ईडी ने खड़ा किया हुआ है। इस मामले को एसीबी ईओडब्ल्यू को देने के पीछे भी ईडी की एक वजह है।
ईडी कुछ खास कानून के तहत ही कार्रवाई कर सकती है, वो तमाम कानूनों के तहत कार्रवाई नहीं करती है। वो एजेंसी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए बनी हुई एजेंसी है, तो उसको जहां लगा कि इसमें उसकी जो धाराएं हैं ईडी की, उससे परे के भी जुर्म हैं। आपको ध्यान होगा हम, हमने अपने अखबार में एक से ज़्यादा बार ऐसे एडिटोरियल लिखे हैं, संपादकीय लिखे हैं कि इस मामले की जांच जो है ईडी की धाराओं से परे भी जुर्म हुआ है, इसकी जांच होना चाहिए। नई राज्य सरकार भी इसकी जांच करवा सकती है। हमने महीने दो महीने पहले ऐसे एडिटोरियल लिखे हैं, शायद उसके पहले भी लिखा है इस बात को कि ईडी की जांच का दायरा सीमित रहता है और राज्य सरकार को, चूंकि अब भाजपा की आ गई है, तो यहाँ पे इसकी जांच करवा सकती है वो। ये हमने पहले भी लिखा था, उसके महीनों बाद जाकर ईडी ने अभी ये रिपोर्ट दर्ज की है एसीबी ईओडब्ल्यू में। अब हम इंतज़ार कर रहे हैं कि क्या ये मामला सीबीआई को दिया जाएगा, क्या ये मामला सीबीआई का सबसे बड़ा मामला होगा छत्तीसगढ़ में जांच वाला। और कोयले से जुड़े हुए बहुत से और ऐसे मामले हैं, कोयला खदानों से जुड़े हुए, कोल वाशरी से जुड़े हुए, कोयले के ट्रांसपोर्टेशन से जुड़े हुए बहुत से और पहलू हैं जो कि अभी ईडी की चार्ज शीट में अदालत में सामने नहीं आए हैं। लेकिन ऐसे कई दस्तावेज हमारी जानकारी में हैं कि लोगों के पास हैं कि कैसे कैसे बड़े-बड़े कारोबारियों ने पिछली bhupesh baghel की जो सरकार थी यहाँ पे, उसके साथ मिलकर या उसकी मेहरबानी से या उसकी अनदेखी से कौन-कौन से बड़े जुर्म किए हैं, बड़े-बड़े कोयला कारोबारी ने, कोल वाशरी ने, ऐसे बहुत सारी और जानकारी हैं। कुछ जानकारियों को लेकर हमारे पास भी लोग आए थे, लेकिन हमारे पास उसकी पुष्टि करने का कोई जरिया नहीं था। उतनी बारीकी में जाने का, एक-एक दस्तावेज की जांच करने का हमारे पास जरिया नहीं था। देखते हैं आगे क्या होता है। ईडी केंद्र सरकार की जांच एजेंसी है, वो सीधे सीबीआई को जांच शायद नहीं दे सकती है। उसने राज्य में एफआईआर की है। अब सीबीआई के यहाँ आने के लिए ये एक रेड कारपेट बिछ गया है ईओडब्ल्यू ऑफिस तक। वो यहाँ आए, ईओडब्ल्यू ऑफिस से दस्तावेज जब्त करे, ईडी ऑफिस जाए, वहाँ से दस्तावेज हासिल करे, इनकम टैक्स से दस्तावेज हासिल करे। और छत्तीसगढ़ में किसी भी सरकार के कार्यकाल में जो सबसे बड़ा जुर्म हो सकता है, कौन-कौन शामिल है मैं नहीं जानता, ईडी की, आईटी की और आगे जाके हो सकता है सीबीआई की जिम्मेदारी हो अदालत में साबित करना। लेकिन मेरा ये मानना है जो लोग लंबे समय से जेल में बंद हैं, जिसमें कांग्रेस के नेता भी हैं, जिसमें आईएएस अफसर भी हैं, बड़े-बड़े कारोबारी हैं, जिनको जमानत नहीं मिल पा रही है या इलाज के नाम पे सीमित जमानत मिली है, ऐसे लोग अगर जमानत नहीं पा रहे हैं, नीचे से ऊपर तक सुप्रीम कोर्ट तक जा रहे हैं, कुछ न कुछ तो इनके खिलाफ मामले में दम होगा। देखते हैं आगे क्या होता है। फिलहाल जो बड़े-बड़े नाम हैं इसमें, मैं देखकर हैरान हूँ, देखकर मैं हैरान हूँ। और मैंने ये दोनों एफआईआर की कॉपी कल बैठकर पढ़ी है पूरी। जिस तरह से जुर्म की बात ईडी ने अपनी एफआईआर में लिखाई है, वो नया नहीं है, वो ईडी कोर्ट में पहले भी बोल चुकी है ईडी, लेकिन अभी फिर उसने जिस तरह से लिखाई है, जितने संगठित तरह से ये भ्रष्टाचार हुआ था, जितने संगठित तरीके से ये संगठित जुर्म हुआ था, गजब का था वो, अगर सच है तो। ठीक है, आ जाए सीबीआई भी आ जाए, जांच करे वो जो भी निकले इसमें से। ये राज्य अगर सीबीआई पूरी जांच कर लेगी, पूरी कार्रवाई हो जाएगी, तो मैं इतना कह सकता हूँ, इस राज्य की नौकरशाही, इस राज्य का पुलिस विभाग, इस राज्य की कांग्रेस पार्टी पहले जैसी नहीं रह जाएगी। बहुत से सिर इसमें ज़मीन पे लोटते नजर आएंगे, बहुत से और लोग जेल जाते नजर आएंगे। और हो सकता है कि ऐसी कैद, ऐसी सज़ा, ऐसी कार्रवाई राजनीति को साफ सुथरा बनाने में मददगार भी हो। हम फिर मिलेंगे आपसे किसी और खबर को लेकर। आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारे चैनल को नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, टिप्पणी लिखिएगा कि ये कैसा लगा, और अगर आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों तक इसका लिंक भी भेज सकते हैं। और मैं छोटी सी एक बिन मांगी सलाह आपको देना चाहता हूँ कि अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो हेलमेट लगा कर रखिए, हेलमेट का नीचे का बेल्ट बांध कर रखिए। अगर चौपहिया चलाते हैं तो कार या किसी दूसरी गाड़ी का सीट बेल्ट लगा कर रखिए। मैं इसलिए भी कहता हूँ आपसे, कल की ही खबर है, कल की एक खबर ये है कि एक ट्रक से टंगी हुई रस्सी में एक मोटरसाइकिल फंस गई और मोटरसाइकिल चला रहा व्यक्ति उस ट्रक के साथ दूर तक घिसटते चले गया, लंबी दूरी तक घिसटते चले गया। उसके पूरे बदन पे चोट आई है, लेकिन सिर बच गया क्योंकि उसने हेलमेट लगाया हुआ था। और मैं आपसे कह सकता हूँ, अगर हेलमेट नहीं लगाया होता तो उसके साथ जो हुआ रहता उसकी कल्पना करना भी ठीक नहीं है। मैं वैसी तस्वीर की कल्पना नहीं कर सकता, इसलिए आपसे अनुरोध है कि अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो हेलमेट लगा कर रखिए। पीछे बैठने वालों के लिए भी उतना ही ज़रूरी है, उनकी भी एक अलग ज़िंदगी रहती है, चलाने वाले के साथ जोड़ा ज़िंदगी नहीं रहती। चौपहिए पे चलते हैं, सीट बेल्ट लगा कर रखिए। फिर मिलते हैं।